या कि यह नम तने खोड़ हें माध्य अ मैंने क्षय के पर रहे हैं रौ यह हमारे पियार को सव साल जिन्दा रुखेंगे सब कर दो कहीं कि मुझे ले चल हवेली मुझे नहीं अच्छी लगती तो आँप गजह हवेली जाना थे तो मुझे मूझे आज आ व मैं अपने टाम सहाब से बात करूँगा और तुझे ले जाओंगा हावेली से चंदरबकी चंदरबकी मैं चंदरमुखी की तरफ से माफी मांगता हूँ उसकी तभी ठीक नहीं है ओ ऐसी अगर आपको अतराज नहीं हो तो आप मेरे यहां तश्रीफ लगी कुछ रवी पातें करनी है प्लीस ओके थैंक्यू अब चले चंदरमुखी की दिमागी हालत कुछ नाजुख है थैंक्या का मैंगा दो अथो हम लोग तो बरस आपके पहले चलो जारी है लेकिन पिछले बरस से हमारी बिटियाने रटलगा रख ट्गी है श्रीव उष्मले चलो रुष्मले चलो आप लोग क्या पहली बाश्मले जा रहें नहीं नहीं मैं तो कई बड़ा शिम्ला रह चुकी हूँ ये दो मेने की थी तब लोग शिम्ला चोड़कर बंबे चले गए से उसके बाद अब जा रहे है इसकी वज़ा से इससे शिम्ला नहीं देखा ना इसलिए हाँ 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 एलो एक और टनल आ गई और कितनी है ममा दो एक और होंगी क्यों हूं चंद्रमुकी वो देखो शिम्ला आ गया कि यहां तो मैं आ चुकी हूं यह क्या मेंके माते कर रही हो है कि अ है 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 तुख सुख की हर एक माला, खुदरत ही पिरोती है तुख सुख की हर एक माला, खुदरत ही पिरोती है यादों की शम ये बने बूले नजारों में कभी आने वाले कल पे हसे खिलती बहारों में कभी एक हात में अंधियारा एक हात में जोती है तुख सुख की हर एक माला, खुदरत ही पिरोती है मैं ममा से पहले तयार हो गई आव न ममा आज तुम्हारी ममी बंधन कर निकली तुम्हारी ममी से हमारी पहली मलाकात मालोट पही हूं और हम इनकी मसचाल पर मर गए जोड़ा जोड़ा को शनी तुम यहां? आज मैं तो हर साल यह आती हूँ, और तो? मैं तो पटानी कितने वर्सों के बाद यहाँ आए हूं यह है मेरे हस्बन और यह मेरे बहुत बोरानी सहली कान था और यह मेरि बैटी चंद्रमखी नमस्ते अरे वही बच्ची है क्या जो यहां पैदा हुई थी हाँ यह दो महीने की थी जब हम शिमला छोड़कर चले गए थे इती रहो बिटी अरे कांता तुम्हारे एक बेटा भी तो था ना हाँ नरेश वह अभी अभी अमरीका से डॉक्ट्री करके आया है अच्छा दोनो जरूस क्यों चलेंगे ना अरे आओ सर्ला कैसी हो अच्छी हूँ तुम कैसी हो नहीं अच्छी हूँ नमस्ते भाई साव आपके चे हैं आपकी मैर्वानी जी तुम्हारा क्या हाल चल कैसी हो अरे नरेश बेटे इधर आओ आ रहा हूं ममा है कि मेरे बेटा है नरेश नमस्ते जीते रहा हूं ममा ठी कैते हैं आपको देखके, देखते रहने कुछ ही चाहता है। क्या देख रही है? बंगला हां, बहुत पुराना है, आए अंदर चले। थैंकिए जी, आपने इस घर का नाम आकाश निवास कैसे रख दिया। कि अखाश में वास तो किसी उच्वांट होना चाहिए था आज़ नहीं था यह घर का नाम इस घर का नाम था दिमपल कोटेज यहां एक अंग्रेज रहता था फाउजी ऑफसर टॉम साब टॉम साब था उसका नाम उसे तस्वीरें बनाने का शौक था इस घर के बाहर का बगीचा लाल फूलों से भरा रहता था और एक अकेला देवदार का पेड़ था घर में एक रिक्षा भी होती थी तॉम वाल्टर्ज टिंपर कोटेज आप इस घर में पहली बार आई है यह तो शिमले यह पहली बार आई है सिर्फ दो मैने की थी जब हम लोग शिमला चोड़का बंबाई ही चले गए तो फिर चंद्रमुकी वैसे घर सुन्दर है कांता तुमने खरीदा है क्या अरे नहीं रे किराय का है चौदरी जनक सिंग का है वो शिमले के बहुत बड़े रही से जितने हमीर है उतने ही नेक इंसान बीवी मर चुकी है एक लड़की है और उस पे जान दिये रहते हैं अचानक नजाने मन इसकादर उदास के हो रहा है तबीयत थीक है ना पापा तबीयत की बात नहीं है यूही मन में घवरात्स उड़ती है और चली जाती है उड़ती है और चली जाती है नमस्ता जोदरी साथ जंगल का कॉंटक ठीक चल रहा है ना परमिर से जादा के लग रहे हैं मत खाटना ते रहें कर सुपे हम सावारी के लिए जल जाएंगे जी महराज हुजूर सेग्रिक चाय लगा दीजिए बहतर जनाव मैं अभी आई पापा मैं अभी अपनी मामा जैसे खूबसूरत होते हैं अगर तुम्हारी ममा जिन्दा होती तो आज वही तुमसे बाद करती कौंसी बात बाबा जिन्दगी का क्या फ्रोजा बेटे पेश्तर इसके गेप बाबा यह क्या बात अचानक आपने शुरू करती कुद्रत के कानून कौन बदल सकता है यह हमारी तमना है कि तुम्हारी शादी तै हो जाए हमारे होते हुए यानि आपने पढ़ा लिखा कि हमें वकील इसरे बनाया कि हम वकालत छोड़ दें और किसी के घर जा बैठी शादी करागा और शादी किसी वकील के साथ ही होता हूं मसलन मोहन पापा उनका नाम तो सूरज की तरह रोशन है मैं एक मामूली सा जर्रा उसाफ ताप को पाने के खाब कैसे देखू हमारी बेटी एक नायाम मोती है वो खुशनसीब होगा जो उसे पाएगा तुम्हें मोहन पसंद है ना और मोहन से बढ़कर और कोई नहीं है ना पापा से बढ़कर कोई नहीं है मोहन आने वाला है पहले क्योंगे बढ़ा पापा तो फिर तुहारी आखों में ये चमक कैसे आती मैं क्या जी मैं क्या बादशाओ आपने कुछ परमाया मैं तो बड़ी देर से परमाने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन तुछी सुनते ही नहीं है किताब पढ़े जा रहा हूं मैं पूछ रहा हूं हमको पचारा मैं पुछ रहा हूं को पचारा माफी चाहता हूं मैं पहिचाननी पाया ओय मैं सीता मैं सीता ओय रामायन दी हरोईन श्री रामचंद्र दी मिसस बाहर जाओ आप अमरिस्तर खालता स्कूल में बढ़ते थे जी तो बात्षाहों आपका नाम मोहन कपूर है न हाँ वो तो है तो साड़ा नाद असो हाँ हाँ प्यारे अरे प्यारे जानता तु राम लेला में सीता करता था पूरी दुनिया चिडाय करती तुम्हे बड़े खुबसूरत थे यार यार लेकिन तुने अपनी सीता को नहीं पचाना वो तेरी छोटी सी मूच बीच में आगी थी तीना हाँ आज कल क्या हो रहा है आज कल क्या हो रहा है सिम्लादे केटी देटर दा मनी जरू केटी थेटर तु यार तु स्कूल थाड़का क्यों जला गया पीताजी स्वर्गवास हो गय थे उनके एक दोस्ने मेरी पढ़ाई की जिम्हतारी ली मुझे दिली जाना पड़ अवा ठंडी हो रही है अब ये चुस्की लेले पियो बाश्या थेंक्यू यार बचत हो गई यार तु फिर तु अब क्या करदा है मैं चंडीगर में वकील हू चंडीगर में वकील है तो तु शिम्ले पहली बार जा रहा है तो सुन ले शिम्ले में तु सिर्फ मेरे को ठेलेगा समझा थैंक्यू यार लेकिन मैं चौदरी जनक सिंग के आंठे रूंग अरे पापरे चौदरी जनक सिंग तो बहुत बड़ा आदमी है सादा मुकाबरा नहीं हो जगता यार मेरी नौकरी भी उन्होंने लगवाई है अरे मेरी पढ़ाई की जिम्मेदारी भी उन्होंने ली थी अच्छा आज मैं जो कुछ भी हूना उन्हीं की बदालत वेरी पूरा वेरी पूरा अरे भाई आओ जल्दी आओ आओ जल्दी आओ आओ जले तर लगो मियाँ करुना करुना भी तुमे लेने आई है करुना भी तुम पहली बार सिम्ला आई हो करुना भी तुम कैसे नहीं हाते नमस्कार पानाम क्यारे लाल अरे हाँ तुमारा काम हो गया? हुजूर्त वादी महर्वानी जिस्दे होदा काम किस्तरा नहीं होएगा हुजूर् हाँ एक बाद याद आगी हुजूर्त परसुर्त राती गेटी थेटर में सरस्वती देवी का प्रोग्राम रखाए गाले का सारे नाव मजी हाँ जी आप सब को आणा होगा हाँ मोन भी आई हाँ करुना भी वखील बन गई है यहीं हाई कोट प्रेक्टिस करती है अच्छा इनसे कोई मुकदमा लड़ना पड़ा तो मैं यकिनन हार जाऊंगा जर्दा नावाजने का शुक्रिया करुना जी मोहन को गेस्ट हाउस में ठाराओ वहाँ ज्यादा आराम से रहेगा आये वो देखिये पूरा सिम्ला नजर आता है जी बहुत ही खुबसरों जगा है यह रहा गेस्ट हाउस लावली अरे मोहन एक अच्छी ख़ब सुनाना भूली गए तुम्हें सिम्ले का सरकारी वकील बना दिया गया है अरे पापा वो बारक हो शुक्रिया थैंक्यू सर थैंक्यू वही मार्च आपने मुझे इस काबिल समझा शुक्र कुजारूं वेलकम माई बॉइ वेलकम हां मैं सिर्फ मन की तकलीफें या दिमाग की खराबियों का इलाज करता हूं यानि कि साइकाइटर्स हूं यानि कि सर्दध हो या फोड़ा पुंसी आप काम नहीं आ सकते हैं जी नहीं उसके लिए और बहुत से डॉक्टर हैं और ये डॉक्टरी भी अमरीका में सिखी है क्या हां अब आएक अच्छी नौकरी भी मिल रही है सोचता हूं शादी करके वहीं चला जाओं शादी भी वहीं किसी मेम से क्यो नहीं कर लेते हैं अमरीकल लड़की से इश्च कर सकते हैं शादी नहीं कर सकते हैं और देशी लड़की से शादी कर सकते हैं इश्क नहीं कर सकते हैं मैं हसती बहुत हूँ इसका कोई इलाज नहीं है क्या चंदरमुखी चंदरमुखी क्या हुआ क्या हुआ इस आहिए चपने वापस चले हम चला कि आफ कर फित यह हमारे खांडानी मंदिर है और हम और हमारे बजर्किश को इसी मंदिर को पुजारी रहें हैं हमारा कुछतों का संबंध है क्यों पुजारी जी सरकार तिया शाद बहुत खुब सरुत लगता इस चीए यह मोना करना के जोड़ी कैसी रहे की पंदेची बहुत संदर है सरकार तो फिर आप सगाई का महुत निकालिए और भीकुशास्त को भी ठीक से देख लीजिए गा जो है क्या लिखा है बहुत बेचर कि यहां बहुत से इमारते और बहुत से बागीचे हमाने हैं महन और हमारा कोई जानेशी नहीं कवना तुम्हें पसंद करती है अगर तुम्हें रिष्टा पसंद आए तो हम बहुत खुश होंगे हमारा एक बड़ा बोच उतर जाएगा पहले आपके बहुत है मुझ पर को जल्दी नहीं सोच लो चले पापा आओ जब मैं अमेरिका में था तो मेरा हिंदुस्तान वापस आने को जी नहीं चाहता था अब मैं यहां आ गया हूं तो वापस वहां जाने को जीने ही चाहता आप जहां जाते हैं वहीं चिपक जाते है आपको अपना इलाज कराना चाहिए अब तो मेरा इलाज आपके हाथ में है मेरे हाथ में कहते हैं नीम हकीम खत्राय जान मुज़ूर अब तो खत्राय जान में मज़ा है ममा तुम्हारे गड़ी से बात करने जा रही थी तुम्हारे और मेरे बारे पारे मैंने उसे का के पहले मैं तो तुमसे पूछ लूँ तुम्हारे क्या है तो प्या ख्याल है आपका मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया अजीब बात है क्या यह नजारा जैसे दिल को पकड़ रहा हो शाम यहां अक्सर ऐसी हुआ करती है चौदरी साब बहुत महर्बान है मुझ पर मैं अपने आपको बहुत खुशनसीब समझता हूं आपकी हमेशा तारीफ करते हैं और आप हम पापा की बातें सुनकर खुश होते रहते हैं चौदरी साब ने कुछ जिक्र किया था आपके और मेरे बारे में पूछी अगर नहीं मैंने क्या सोचा बात पूछने में बात का लुटफ ने रहता तो हमें बात कहने में लुटफ आएगा अरे करुणा मोहन तुम लोग अभी तक अभी तक तयार नहीं हुए तुम लोग ने तो आज शाम किसी प्रोग्राम पर जाना था ना आपने ही साथ चलेंगे पापा अरे बेटे यह सोहानी शामे तो जवानी मेह लुट देती हैं और हमाई तो जिनगी की शाम आ चुकी है हम तो गुणर साथ से मिलने जा रहे हैं और तुम दोनों के तो हसने और खेलने के दिन नहीं गाने सुनो थेटर जाओ है चंदर मोखी अरे मोहन आधर आजा कहां ले जा रहे हो भी जी चलो तो सही सरस्वती बाई यही है साड़ा बच्पन दा यार मोहन कपूर जब मैं स्कूल भी सीता दा रोल करदा था तब यह राम दा रोल करदा था चले प्रोग्राम का वक्त हो रहा है जी अच्छा आज का प्रोग्राम बदल जाएगा आज चानक एक ऐसा गाना पीश करने कुछी चाहने लगा है जो तीस बरस से नहीं गाया हमें तुम से प्यार कितना यहां नहीं जानते बगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिन हमें तुम से प्यार कितना हमें तुम से प्यार कितना यह हम नहीं जानते मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना हमें तुम से प्यार कितना यह हम नहीं जानते मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना जी जानते बिना में तो सदा कितना यह हम तुम्हारे बिना हमें तुम्हारे बिना मेरी तो सदा की अमरे दिवानी भूल गए से हां प्रीत पुरानी कदर ना जाने, कदर ना जाने हम तुम से प्यार कितना ये हम नहीं चानते मगर जी नहीं नहीं सकते तुमारे भिना हम तुम से प्यार कर दो तुम ऊष्यार कितना इए रम Ee व कर दोचिता ना चाने कोई जुटारे तूपे नया दोवा कोई जुटारे तूपे नया दोवा कोई जुटारे तूपे नया दोवा जन मोरा मावा हमें तुम से प्यार कितना ये हम नहीं जानते मगर जीन नहीं सकते तुम्हारे दिना हमें तुम से प्यार कितना ये हम नहीं जानते मागर जीन नहीं सकते तुम्हारे दिना मैं तुम्हारे तुमा प्या pixels सब्सक्राइब धिंप अरुखा थे विया राउटा ता हिसा पेल पेला थेड़ा थे की अरुटत स्जार और अपर सहां पान, जिर नि समी और मुखी आख Hyun आज, क्या हु गूा? वो फ NOT Oh Okay और मुखी, वो फ बसroveो सिति flour को इसा नाया? टर और दे भी बस बेका मोहन, इस बीट्फुल मॉर्निंग तदे लवली मॉर्निंग सब्सक्राइब करूना जी अरे इन्हें शिम्ला की सेर करवाओ अपने बागीचे बगारा दिखाओ और अपने साथ थोड़ी घुरसावारी भी करवाओ हाय मोहन अरे प्यारे नमस्ते चौदरी साम नमस्ते अरे आऊ आए ना कि वह प्यारे बहुत खुश नजर आ रहे हैं भाई आप दोनों नों कठे वेके कौन कुछ नहीं होगा प्यारे लेकिन सवेरे सबेरे अरे तू कोई वकील है के जादू कर है तू तूने तो सरस्वती बाई पर क आपका पी आरो मैं लो आप तो दो दो गाइड होगे बाई चले चलो कि आरे आप तो में सरस्वती बाई के घर ले जा रहाए थे हां वो क्या जंगल में रहती पापे एक मिनिट रूग जा मेरे थले की सास्थ थले रह गई मैं दिमाग भी थोड़ा पेट्रोल पालो कि देखका वह थैज वह जचले दाड भी व लीचेत दया मोटा सा धासा प्रेश के कि अमत्य कंते अंग oluşखते लाइब पड़ सब्सक्राणी और नजदीक आको लेकिन ऐसे क्या मात्तर ம漫़ कंदे बी दे वकद का तरकत है और कोई पड़ें बराबर्बर इसको पाहरों का पा भॉही पाहोगे जो मंगों यहाँ पर जो इस करने वाले होते हैं न प्रेमी लोग है यहां आते हैं दरकत के पास खड़े हो जाते कहते ए दरक्त अगर हमारा प्रेम सच्चा है तो सालू जरा फूल बरसा के आशिरवात दे मालूम है मैं तुम्हें यहां क्यों लाए हूँ नहीं तो उस दिन तुम यहां आकर घपरा गई थी मैंने सोचा अगर यहां कोई भूठ चुपा बैठा हो तो उसकी मरमत कर दूं उस तरफ आज ही वह तो यह पीए शरस्वादी भाई को तो यह भूली गए आरे मैं कि तो लालालाला मगर ची नहीं सकते तुम्हारे बिना हमें तुम से प्यार कितना यह हम नहीं चान रहे बंद करें यह गाना तुम कौन होती हो यह गाने वाली हम मिल चुके हैं कहीं उस दिन थेटर में देखा था आपको नहीं उसे पहले कहीं आप चंडीगड आई हैं कभी नहीं कहां रहती हैं आप बंबाई मैं बंबाई कभी नहीं गया परांख दोखा भी खा सकती है लेकिन दिल कहता है मिल चुके हैं मैं दॉक्तर नरेश हूं महान कपूर नाइस मीटिंग यू प्लाजर ये करूना जी नमस्ते चले सियो गैन आजी मैं मामा काइड कमाल है सानु मिलाय नहीं सुनी कुलियनाल मिलांदे नहीं दूजिक्कियो हुआ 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 ठ liking हुआ हुआ ऩात बॉटार्ष! एशिए! जडिए लखिती गटीना ऑए्टीाओ उशिएना देविए! गटा होगए! बस बस पस ऑख पस नरे! जी! नरे! जर जलीो! जी आया ö क्या हुआ चंद्रमुखी को क्या हुआ उसे क्या हुआ चंद्रमुखी को अचानक रात को चीख मार कर उठी कोई भयानक सपना पहले भी ऐसा सपना आया था कल रात को बिल्कुल वही सपना कल रात को चिला रही थी कुमर जाएगा मर जाएगा और आज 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 मातों मातों क थे तुम्हेरा फर्स है, प्लीज कर आई हाई ऐसी तो नहीं के डॉक्टर बुलाना पड़े ऐसी तो हो किसी दोस्त को आना पड़े यह तुम्हारे सपने व अपने के बारे में क्या सुन रहे है हा नरेश, दो रात वही सपने आया लेकिन आपको बिमार बनकर बिस्तर में पड़े रहने की इजाज़त किस ने दी हाँ चली चली उठिये आप और हम कहीं चल कर कॉफी पीएंगे चोड़ो सलम काहे कगन हसते रहो, खेते रहो चोड़ो सलम काहे कगन हसते रहो, खेते रहो मिच आएगा सारा गिला खंसे गले मिलते रहो चोड़ो सलम काहे कगन हसते रहो, खेते रहो ला, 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 ला चोड़ो सनम्थ, काहे करम्थ, हस्ते रहो, फिल्दे रहो मिट जाएगा सारा गिला, हमसे कले मिल्दे रहो चोड़ो सनम्थ, काहे करम्थ, हस्ते रहो, खिल्दे रहो मुश्कुराती हसीन आखों से देखो देखो समा बदलता है कैसे जाने जहाँ चेहरे की रंगत खुल जाती है ऐसे मुश्कुराती हसीन आखों से देखो देखो समा बदलता है कैसे जाने जहाँ चेहरे की रंगत खुल जाती है ऐसे आइएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए खरागम, हस्ते रहो, खिलते रहो छोड़ो जनम, काहे कगम हस्ते रहो, खिलते रहो आओ मिलकर के यूं बहग जाए, के महँचाएं आज होटों की कलीएं शुमे फिजा, ये गलीव बंजाएं, भूलों की कलीएं आओ मिलकर के यूं बहग जाए, के महँचाएं किलिया शीचा यहां यहां भी ऐचांव है ते मैं वर्हां डाण में बैंटो कौफी लान न जोड़ो सनम याद है उस दिन घरा नहीं थी तो किसी टॉम साप का जिकर किया था महां फिर जंगल में अचानक परेशान हो गई फिर भैयानक सपने आने लगे और अब इस वकील को देखके तुम्हें कुछ हो जाता है क्या बात है पता नहीं न रिश उसे देखती ही लगता ह है उसे में कहीं मिल चुकी हूँ है जांदर मुखी मुझे तुम्हारी चिंता लग गई है इजाज़त दो तो मैं तुम्हारे दिमाग की हालत ठीक कर सकता हूं वो कैसे नरेश है अपनुटाइस करके तो मैं गहरी नीन सुला दूंगा लेकिन तुम्हारा मन मेरे काबू में डुकंते रहे गा तुमसे जो सवाल पउछुगा तुमसका सई जवाब दोगी तो जवाब मिलने से ऐसी बाद सवाइर हो जाएगी जिससे तुमारे दिमाग परिशान है जिब सबब का पता चल गया तो बीमारी ठीक हो जाएगी मुझे बीमारी tapis diena hi git यू दिमाग में अ अब आचुका होगा अब आखें पंद करो आराम से लेटी रहो बदन एक तम ठीला कुछ मत सोचो अब तुम्हे नींद आने लगेगी तुम्हें नींद आ रही है अब जब तक मैं नहीं जगाऊंगा तुम नहीं जागोगी मेरी आवास कि सिवा तुम और कुछ नहीं सुन सकती जो पूछूंगा उसका जवाब देती जाओगी अब तुम्हारी उम्र पंद्रा बरसकी है क्या उम्र है पंद्रा क्या कर रही हो मम्मी के साथ हूं तुम्हें कोई सताता है नहीं अब और पीछे चलो अपनी जिंदगी में क्या उम्र है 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 अवेली कहा है? शिमले में माथरो कौन है? मेरा मंगेतर कहां कहा है? बढ़ाई गांका यह अवेली तुमारी है? नहीं, मेरा बाप वहां का माली है सन कौन सा है? 1945 1945 1945 1945 नाम पारो, उमर बीस, माथर मंगेतर मुझे तो लगता है यह पिछले जनमें पांच कई है हाँ, डक्टर, ऐसी लगता है ओ मैं गड़ ओ मैं गड़ मैंने तो कभी ऐसे मरीज का इलाज ने किया जिसका दिमाग पिछले जनम से परिशान हो तो कुछ और सवाल पूचके के ना मैं नहीं मुझे फॉरन इसे होश में वापस लाना पड़ेगा नहीं तो खत्रा है अगर मैं इसे होश में वापस नहीं ला सका तो यह उम्र भर के लिए पागल हो जाएगी चंदरमखी पारो हाँ पारो तुम वापस चंदरमखी के जनम में लाटाओ जो मैं कहता हूँ वो करोगी तुम चंदरमखी हो चंदरमखी हो चंदरमखी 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 Oh God अब तुम अब तुम नीन से जाग रही हो चंदरमखी चंदरमखी जागो अपनी आखें खोलो और नरेश मैं बहुत थक गया हूँ तो क्या कोई पिछले जनम की बात उसे सता रही है जी तो इसका इलाज सोच समझ के कदम उठाना पड़ेगा जो बात वो कहे हां में हां में लाते जाए माधों के लाबर वहवेले जिक्रती है यह तो हर मड़ी कोटि को में हाँ जाता है कोटि कानाम नहीं बताथी नहीं किसी चंद ही बाड़ेगां यावन तो है शिमले की नीचे हनमाणगी का मंधिर है उसके पीछे जो जाँ है वही बलेगां कि मैं मुनने स्पेलिटी की आदमी को बला कि श्रमले का नक्षा भी देख लेता हूं मुम्किन है पता लग जाए हवेली कहा है पहले उसे गाउं ले चलते हैं शायद उसकी याद ताजा हो जाए किसी चीज को देखकर वह ऐसी बात करें जिससे उसका इलाज पकड में आ ये माधो का गहर है अ सुना बच्चो ये किसका घर है पता नहीं यह पर कोई नहीं रहता है ये माधो का गहर है कौण माधो तो कब का मरी गया कुछ याद़ कब पता नहीं महारा है तब तो अग्रेज का राज था हो गए हुगा फशी पचींति को नहीं कि नहीं सट्टो बहन हां सट्टो पर पता निवों किदर गई जिंदी भी एके मर गई कल गोई आई दी घर साफ वोगे चली गई कौन थी क्या मालूम फिर आईगी वो सफाई करके चली गई क्या पता फिर आजाए क्या जाने कि कुछ और याद है कि आव आगे चले कि यह कौन है बोर्ट के लिए गिंदी करते होंगे और यह कौन है यह इंकम टक्स वाले होंगे जिक चलो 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 चोड़ी बेबी आप नमस्ते हैं ओफो हम तो वकील साब को बागी चत दिखाने लाए थे और तुम फिर नशे में हो इस बार मैं पापा से जरूर तुम्हार तुम्हारा मतलब है इस शिमले के नक्षे में हवेली नाम की कोठी नहीं है नहीं मराज कोई घर भी नहीं है को नहीं कर्भ प्रश तुम्हार थाजने के लाए यचार तुम्हार तुम्हार दूम्हार मोड़ भावर तुम्हार जह जैड़ी नहीं है झाल, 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 झाल. झाल, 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 झा कि ऐसा सुनने में आया कि हजूर के साबजाद रे फॉस से स्टीफा देने की ठानली है नवाब साहब आजकल हमारी तबियत बहुत खराब रहती है और फिर जमीनों की देख़ाल भी जरूरी है लेहाज आदा उसना अपसा अपर खुरदार तुमारा ही जिक्र हो रहा था पीत कर खोल भीतों का मुझता झाले ह Begen है यूसिको फ्रियो पॉसियों कि शीघाध थाले जरू बिस्ति औरूस कर थे क्यों थात व को प्रेजकिन क्यू बंसा हो यू यू पिख युदी में रिक्षाल रिक्षाल आपी जिए टूम तूम अप्टूल बीटिफ बाइड़ चेर्स अजार्लें, अजार्णार्णास एई बारो यह मिठ्था होता है क्या यह कौन कहता है मिठ्था होता है क्या बोला अंग्रेजी मैं बोला स्वीट मतबल मिठ्था होता है यह यह तुपी कहा है यह मिठ्था है जोगता है तेरे लिए यह मिठ्था है मेरे लिए यह मिठ्था है देख यह माथा कोई देख लेगा ठैर यह तुने ओरंगी ले कैसा जादू किया तुने ओरंगी ले कैसा जादू किया पिया पिया बोले मत वाला जिया तुने ओरंगी ले कैसा जादू किया पिया पिया बोले मत वाला जिया बाहों में छुपा दे ये क्या किया पिया पिया तुने ओरंगी ले कैसा जादू किया पिया पिया बोले मत वाला जिया पिका है है आस बुलाके डलेते लगाके तुने को मदर डाले दुनिया नए है नजारे नए है इशारे रही न वो पलवाली दुनिया पास बुलाके डलेते लगाके तुने तो बदर डाले दुनिया नए है नजारे नए है इशारे रही न वो पलवाली दुनिया सपने दिखा में क्या किया औरे पिया तुने उरंगी ने कैसा जादू किया पिया पिया बोले मत वाला जिया तक गुद्च आपटे आपा गारे पियाए पिया अपिया फिर मच्छाने लगी मनमें जैसे लहराए नदिया का पानी लहर उठे रे मेरे तन में ओ मेरे साजन पे थी धर जन शोर मचान लगी मन में जैसे लहराए नदिया का पानी लहर उठे रे मेरे तन में मुझे मैं समा के क्या किया औरे पिया तुने वो रंगिले कैसा जादू किया पिया पिया बोले मत वाला जिया बाहों में छुपा के क्या किया औरे पिया तुने वो रंगिले कैसा जादू किया पिया पिया बोले मत वाला जिया हूं तो यह नाम तने खोधे हां मॉधा हां मैंने खोधे हैं पारो यह हमारे प्यार को सव साल जिन्दा रखएंगे हभ तोग और पारो मुझे ले चल है वेली मुझे लगती तेरी हवेली तुझे चोड़कर हवेली जाना मुझे अच्छा नहीं लगता तुम मुझे हमेज के लिए हवेली से ले जाएंगा पारो मैं अपने टाम सहाब से बात करूंगा और तुझे ले जाओंगा हवेली से चंदरबुखी चंदरबुखी मैं चंदरबुखी की तरफ से माफी मांगता हूं उसकी तभी ठीक नहीं है अगर आपको अतराज नहीं हो तो आप मेरे यहां तेश्रीफ लाइए कुछ रवजी पातें करनी है प्लीज प्लीज ओके थैंक्यो आपसुआ ज 살रे चंदर्बुखी की दिमागी हालत कुछ नाजुक है वहोन समझती है के वह आपको पिछले जनम से जानती है और ताब आपका नाम वाथ मॉथी बुकरे चानताए और ऑसकी दिमागे 25 नश वाउनल، जखेया मुजे जरूर पताईएगा हैं आप पिछले जनम में विश्वास करते हैं विश्वास तो वो करती है मैं इतराज नहीं करता क्योंकि इलाज करना है इसलिए आपको तक्रीफ दी अगर फिर कभी आपको बलाऊं तो आईएगा इलाज में आपकी जरूत पड़ेगी तोबसाभ नंहीं किसी लड़की की दिमागी किषानी के किसों में उलजना चाहता हूं ना ही मेरे पास इतना वक्त है कि मैं बार बार यहां आ सकूं ना ही मुझे पिछले जनम में दिल्चस्पि है ना मुझे यकीन है लेकिन इंसानियत क माधा चंदरमुखी यह मोहन कपूर साभ है मौत नहीं दॉक्टर नरिष समझते हैं मुझे कुछ दिमां की बीमारी है बीमारी नहीं चंदरमुखी मामुली सी उल्जन है जो निकल जाएगी आप फिर आएंगे आप बुलाएंगी तो जरूर आऊंगा रोज बुलाओंगी रोज आएंगे मैं हसती बहुत हूँ मोहन साब हमसे मिलने आया करेंगे क्यों मोहन साब आएंगे ना आएंगा वो तो मुझे कोई माध्व समझ बैटी है पिछले जरन का चक्कर है आमका तुम्हे कोई माध्व लगत है का यह क्या कर रही हो पापा गुरु मालों पर अपना नाम करवाने का शौक है जे एफ चनक सिंग पहले यह काम हमारी दादी मा किया करती थी फिर मामा और अब हम करते हैं बहुत खुबसूरत है आपके लिए बना दूं क्या फिलाल हम यही ले ले लेते हैं कहते हैं किसी को रुमाल देने से जबड़ा हो जाता है आप पुरानी बाते हैं लेकिन वो लड़की बात बड़े प्यार से करती है अजीव अंदाज है उफ हो मुझको तो पुझारी चीज से मिलने जाना है चलेंगे मेरे साथ हाँ चलेंगे क्यों नहीं अगर वो बीमार है तो जरूर जाना चाहिए आप पिछले जनम में विश्वास नहीं रखते हैं बच्पन में सिखाया जाता है कि दूसरा जनम होता है लेकिन बड़े होने के बाद पढ़ाय वडाय करने के बाद विश्वास तूट जाता है आप मानती है पिछले जनम की बात है मैं अरे नमस्कार पुझारी जी जीती रहो बेटी आज पाफा नहीं आ सके कोई बात नहीं पुझारी जी हाँ बेटा दूसरा जनम होता है जरूर होता है जनम जनम की बात नहोती तो भ्रुगुशास्त तक्चा कैसे निकलता भ्रुगुशास्त्र? भ्रुगुमहाराज ने लिखा था सहेकड़ोंसार पहले उसमें हजारों लोगों की जिंदगी का ठिक्र है जो हो चुके हैं जो आप हैं और जो होंगे तो उसमें पापा का भी जिकर होगा शायद मेरा भी हो क्यों नहीं? वजब है एक दिन मैं आपके पास जरूर आऊंगा शायद मेरा भी हो हाँ हाँ नमस्कार आपका गाना कभी नहीं बूल पाऊंगा पुजारी जी पापा ने ये हजार उपए भेजे हैं मंदिर के लिए धन्यवाद करुना नमस्कार जीती रहो आपका वो गाना मुझे हमेशा याद रहेगा मैंने कहा था ना करुना जी भी वही कहेंगी जीती रहो दोनों आपको देखके अजीब सी खुश ही उमरती है दिल में कल गाउम वालों ने मुझे मिले में बुलाया है शाहिद वो लोग वहां मेरा एक पुराना द्याती का ना काएंगे अपने जमाने में मैं गाया करती थी तुम लोग मेरे साथ क्यों नहीं चलते मेरे साथ क्यों नहीं ओ बिन्द्यावाली बता बिन बादल बिचली कि धर चमकी अब बिन बादल बिचली कि भर चमकी तुने बदी देखा है क्या तुने अभी देखा है क्या अब बिन बादल बिचली कि धर चमकी तुने लोग मेरे साथ क्यों नहीं अब बिन बादल बिन बिन मेरे की करत चमकी अब बादल में तुम्हों नशनुकितन करते कि मेले की धूं हम आए है तुम्रे का बोरी संभालो हमें करदो चुनर्या की चाँ परे दिल पे कहीं गिरना पड़े जिल पे कहीं गिरना पड़े तड़के हमारा जिया बिन बाद बिचली कि धर चमकी बिचली कि धर चमकी बिचली कि धर चमकी हो गया, ह pathetic ही बिचली कि धर चमकी बिचली कहा बलब sensor मोरा पजन है मेरा मरे थोड़ा समय बलखा गई तजुन मेरा जुन्दा दिन बार बिचली किधर चमकी तो सावन नहीं बादो नहीं अरे बादो नहीं ओ बिंदियाँ वाली बता अबिन बादल बिचली किधर चमकी अब बादल बिचली किधर चमकी किधर चमकी किधर चमकी किसे जूर थे ओ? व जो आपके साथ आही थी? इस तरह औ? पीचे ज़ाओ Technology तुम करता दरखकात। आ पर यूज़ू कि यह है कि यह है कि क्या सोच रही है चंद्रमुकी यह भटक रही हूं तुम यहां क्यों आये चले जाओ यहांसे कि मत जाओ महान मत जाओ तुम मत जाओ यह देखो मैं तुम्हें ले क्या लाया हूं कि तुम्हें याद नहीं क्या है हम मिली थे कभी यह उस दिन उस दिन से पहले बहुत पहले यह तुमने लिखा था यह तुमने दिया था आव मेरे साथ कहां जहां हम तुम मिली थे याद नहीं मैं तुम्हारी इंतजार में बैठी थी माधा मेरे वास्ते नहीं मैं पहनूंगा इसे देख इसमें क्या लिखा है क्या माधो पारो माधो पारो माधो पारो ए माधो तू कभी पुछेगा नहीं क्या मेरा प्यार कितना है कितना है आसमान के इस किनारे से उस किनारे तक उससे भी आगे इतना और तू कितना प्यार करता है कि बोलो ना हमें तुमसे कितना प्यार है पारो यह तो हम नहीं जानते मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना हमें तुमसे प्यार कितना यह हम नहीं जानते मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना हमें तुमसे प्यार कितना यह हम नहीं जानते मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना हमें तुमसे प्यार हमें प्यार सुना वम्जुदाई का उठाते हैं दो, जाले जिन्दगी कैसे बिताते हैं दो दिन भी यहां तो लगे बरस के समान हमें इंतजार कितना यह हम नहीं जानेते मगर भी नहीं सकते तुम्हारे बिना हमें तुम से प्यार तुम्हारे कि और देखे तो चलता है दिल, बड़ी मुश्किलों से फिर समलता है दिल, क्या क्या जतन करते हैं उन्हें क्या पता, ये दिल बेकरार कितना ये हम नहीं जानेते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना, हमें तुम से प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना, हमें तुम से प्यार कच्चू. क्यूं? लो. कट्टू. तिरी बाल कट्टू. कट्टू. मधो, पारो. यह क्या कर रही हो? यह दर्खेत हमको सौव साल जिन्दा रखेगा. यह धती हमेश्च जिन्दा रखेगी. कुछ याद आया? मुझे तो साफ नजर आ रहा है. तुम माध हो, मैं पारो हूँ. तुम्हे याद नहीं? कबो नहीं करते हो, मोहन. लेकिन इंकार भी नहीं कर सकते हैं. कुम माध हुआ है. लुटूब क्या है हमारे प्यार की निशानी मा दो पारो कब समझोगे जब मर जाओंगी तब समझोगे या किसी और जनमें समझोगे ऐसा न सोचो चंदरमुखी तुम्हें बहका रही है तुम्हें मेरे विश्वास नहीं विश्वास है जब तुम्हारे पास होता हूं तो विश्वास हो जाता है तो तुम हमेशा मेरे पास रहो हमेशा मेरा विश्वास करो मोहन इतनी देर मेरे बीनों कैसे रह सके नजन कैसे रह सका प्यार करते हैं मोहन हां करता हूं चंदरमुखी करता हूं बहुत करता हूं कब से करताया हूं, सीना फट जाय उतना करता हूं माधो, मुझे अवेली से हम इसके लिए लेजा अवेली, कहा है अवेली, चंदर मुखी, कहा है अवेली, बोलो, पताओ मुझे नहीं मालूम, मुझे कुछ पता नहीं, मुझे कुछ याद नहीं मुझे कुछ याद नहीं मुझे कुछ भी याद नहीं यह तुम्हे क्यार जाता है पहुत ने सगाय का दिख्र किया तुमसे अरम भी नहीं उसे प्हुत uniform देख्राय आते वरुपरए पार्टी हो रखते हैं और उसमें उसगाय का इलान करदेनगे लेकिन पहले उन्हें बात करने का मौका तो दीजे बापा अरे उसे और जिन्दगी में क्या चाहिए और हमारे लिए इतना काफी है कि हमारी बेटी उसे चाहती है ये सगाई नहीं हो सकती यका यक जिन्दगी ने पल्टा खाया और मैं मैं बेबस हो गया चंद्रमुखी हाँ और पिछले जनम में विश्वास कर लिया हाँ उसने कुछ बात ही ऐसी की जैसे मुझे कुछ याद दिला रही हो एक बिजली सी चमकी एक पर्दा सा अटा एक औरा सा उठा बस मुझे विश्वास हो गया बहुत खुशकिसमत है वो करुना जिंदगी में कभी भी कहीं भी किसी वक्त भी मैं अगर तुमारे किसी कामा सगू तो मैं अपने आपको खुशनसीब समझूगा बस बस एक ये खताम माफ कर दो रहने दीजे भूल जाए देने वाले ने किसमत तो नहीं दी लेकिन दिल बहुत बढ़ा दिया है एक दर्खास्त है बोलो आप चंद्रवुखी को हमारी पार्टी में लाईएगा हम भरी में फिल्म में आप दोनों की सगाई का खुद ऐलान करेंगे नहीं यह मैं नहीं कर सकता यह नहीं हो सकता इतना तो हक दो मोहन अपनी खुशी में मुझे शरीक तो होने दो आदा जो हम चाहते हैं वही होगा मोहन ने इंकार करने के जुरत कैसे की ना मुम्किन है यह सगाई नहो शेक्रेटर इसे कह दो के मोहन को हमने याद किया इंकार उन्होंने नहीं किया पापा तो फिर क्या तुम से कोई नादानी हुई तुम दोनों का आपस में कोई छगडा हुआ जी नहीं तो फिर यह शादी क्यों नहीं हो सकती कि आपको ऐसास होना चाहिए कि हम जो कुछ भी करेंगे अपनी बेटी की भलाई के लिए करेंगे दूनी चांद वुजूर आते इत्वार की पार्टी का सब अफसरों रईसों को बिलावा भेज़ दो उस भरी मैफिल में हम करोना की सगाई का एलान करेंगे है है राय साब भाई लगके का क्या सोचा लौ भी पास कर चुका जवान हो चुका इसकी शादिवादी करवा दीजे क्यों में पर खुरदार तो आप उन दिनों चंडीगर में थे लिए चंद्रमु की आ रही है न आई आईये जज साब आईये आईये आपने तुम्हें बहुत इंदार कर आया बाभी आपको बहुत मुबारिक और हुआ जया समसेशन जज़ बन गया है शुक्रिया चादी साब आपको आने बहुत तक्लीफ हुई होगी कोटी नहीं दूर है न अरे मुंची जी अरे मुंची जी सब इन लोगों को खामश करना है हम एलाने करेंगे जल्दी साहबान साहबाग कि यूँ ही महफिल सज़ते है यूँ ही महफिल रंग यूँ ही धलने दा सज़ते है यूँ ही महफिल रंग यूँ ही धलने दा एक चारा का पुछने दा इक चराग जलने दा सज्चति है inad है पी रंग युंन धालने दा इक चराग भुचने सा शर्षे को जते है काध्याőज ज्चति है युद्रमाइब यु Tabii तुरमापनव। साजे तमन्ना आणा कोई गेत जाए हूँ साजे तमन्ना आणा कोई गेत जाए हूँ जशने पहबत है जूब के बनाए हूँ शादे वो रादों के सुबह तक तो चलने गाँ सजी क्हे यूँ ही महचे रंग यूँ ही धलने दो एक चराग कुछ में दो एक चराग जलने दो सजी क्हे यूँ ही धलने दो आई नहीं वो आई की है नरिश कैसी लग रही है आज उस पार्टी में कतले आम हो जाएगा ऐसी लग रही हो कुछ गबराट से हो रही है बज़ा क्या है आज ता नजर भी में अपनी उक्ती है दुआ बंकर दरतन भी निकले दिल से नगवाई वफा बंकर आज ता दिलो जाके हसरत निकलने दो सजती है यूँ ही में हटन रंग यूँ ही ढलने दो एक चराग बुझने दो एक चराग जलने दो सजती है यूँ ही में है फिल रंग यूँ ही ढलने दो हेलो बहुत देर कर दी कबसे आपका इंतजार कर रहे हैं आए पाबा से मिलिए यह है चंद्रमुखी और यह है मेरे पाबा यह बत्तमीज यह बत्तहजीब यह लड़की कौन थी मोहन इसे शादी करना जा रहा है क्या कहा मोहन इसे शादी करना जा रहा है यह बात यह बात तुमने अब तक क्यू चुपाई चंद्रमुखी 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 कुछ तो बताओ, तुम इस तरह डल क्यों गई, क्या हुआ? पता नहीं इसे आराम की जरूत है अगर यह कुछ बता दे तो शायद कोई रास खुल जाए उसका इलाज भी आसान हो जाए उसे फिर से उपनेटाइस करो, गैरी नीन में लेचाओ शायद उस हालत में कुछ बता सके ऐसा करने में खत्रा है क्या खत्रा है? वो पिसले जनमें पहुंच जाएगी और शायद मैं उसे बाबस न ला सकूँ लेकिन और कुछारा भी दे वो पागल होगी तो यूँ भी तो पागल होती जा रही है वो कि अखिए ने ले सकता है उसके आल है तो देखो यही तक तुम्हारा प्यार प्यार का वास्ता मत दो प्यार वो तुमसे करती है तो जिम्मेदारी भी मीरी है उसकी मायवारा की रज़मंदी मैं ले लूगा लेकिन तुम हाँ करो, करो, अच्छा, लेकिन यह आखरी बार है, चंद्रमुखी, अब तुम गहरी नीद में हो, अब तुम अपने पिछले जनम में जा रही हो, जब तुम पारो थी, अब तुम पारो हो, मैं जो कुछ पूछूँ, उसका चवाब मुझे देना, कल राज जो हुआ, उसका तुम्हारी जिंदगी से क्या तालुक है, मैं माधो के पास हूँ, अब मैं तुझे अवेली से चलती ले जाओंगा, जूड बोले हैं माधो, प्या के ले जाओंगा, कर अब? पहुचलती, काम सब बोले, ये ले तो सुरुपया, जाशाती बना ले, काम सब बहुत अच्छे हैं, माधो, जब भी ये ठलता सुरज देखोंगी, तो तेरी ये बात याद आएगी, अब तो मैं हमेशा तुझे दुलन के रूप में देखता हूँ, हमेशा, बहुत बेचैनी होने लगी, सुवाग रात तक जिन्दा रहना भी मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, माधो, मैं भी अपने को तेरी दुलन के रूप में देखूंगी, हर वकत, पारिस होने वाली है, चल, अरे, आएगी, मैं तुमसे प्यार कितना हम नहीं जानते, फिर क्या माधो, अब तो हमार साधी होने वाली है ना, बजहा आ रहा है, अरे, सरम नहीं आती तुम दोनों को, अब साधी के बाद, जितना जी चाय गूमना फिरना, चल, भग, शकल के देख के बाग यह से, इति देख किया लगा जी तेने, बड़े सरकार के तब भी ठीक नहीं, वो सोई गए है, अब सुन, छोटे सरकार खासी देर से आमेंगे आ मैं काऊं जाएके आतों, तुझा जल्दी काम कर, पारू, आग अच्छी खासी जला दीजो, तंडी बहुत पढ़ रही है, अच्छा बाबाबा, क्योंक्ता है एफ, हाँ आए, आए एफ, हाँ एफ, हाँ ओफ, हाँ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है है दुआ हुआ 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 है जो वो बोगान पसमे खड़ दो जो रहाँ ये खड़ाँ कि झाला है परो, अब तो मैं हमेशा तुझे तुलन की रूप में देखता हूँ अमेशा, बहुत बेचानी होने लगी, सुवाग रात तक जिंदा रहना भी मुश्किल है, बहुत मुश्किल है माधा, मैं भी अपने को तेरी दुलहन के रूप में देखूँगी, हर वकत हाई, बहुत सुन्दर लगते हो पारो, तुझे मैं रानी बनाऊंगा देख, ये महल तेरे लिए खड़ा किया है, ये सब तेरे लिए है ये सब मेरे लिए और मैं तेरे लिए माधा देख, सेज़ जाई है पारो, तेरे और मेरे लिए हाँ आई जाई माधा आई जाई पारो, आई जाना, चोटे सर्कार आते होंगे रोटी के देर होईगे आई आई बारी सब देरे लिए बार T कर दो कर दो आस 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 प्तो प्तो बैंन। सरा लुषी अदोर कि का लओता है सत बैंन। सत बैंन। जए जए घए जए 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 जएए जएफ जए का सदो जए ये हवेली में खोई पड़ी है चंदरमुखी, ये हवेली कहा है? मौलूम नहीं चंदरमुखी, ये छोटे सरकार कौन है? मुझे कुछ मौलूम नहीं मोहन, उस दिनकाम वाले कह रहे थे कि मादो के घर पे कोई आई थी, वो फिर आएगी मोहन, तुम मुझे छोड़ कर मत चाओ मैं अभी आयता हूँ नहीं, तुम मेरे पास रहो मैं जाता हूँ क्या आप बता सकते हैं कि सत्तो कौन है, कहाँ है सत्तो आपके सामनी खड़िये, फर्माइए मेरो बचपन कर नाम है मैं डॉक्टर नरेश हूँ एक अजीब दर्खोस लेके आया हूँ कहिए मेरे एक मरीज बड़ी नाजुखालत में है मैं आपकी मदद चाहता हूँ मेरी मदद? आपका बड़ा इसान होगा सिर्फ शिम्ले तक जाना है बड़ी शौक से मुझे भी वैसे शिम्ले ही जाना है लेकिन मेरी समझ में नहीं आया कि मेरी मदद मैं आपको रास्ते में सब कुछ समझा दूगा ते लिए आये कि मेरी में खुछ कि मेरी मुझे बड़ा कि मेरी मेरी समूद कि मेरी मेरी उने कि एलूगा ऑá पारो? पारो? क्या हुआ पारो, अरे एरते क्यों हो रही है, बता ला क्या हुआ, मेरा दिल पैठा जा रहा है, बोल क्या हुआ सत्वभर है, हवेली में छोटे सरकार क्या हुआ, मारा तुझे मेरी इजद मुझे कहीं का नहीं छोडा बारो, नहीं बारो माधो से मत कहना, वसे कुछ हो जाएगा और यहां जाती है, यहां जाती है नहीं माधो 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 यह अपनी जानो अपनी जानो गाएगा यहुच गिदान लूँ़! चोचेजर कार गिदान लूँ़! बादाओ! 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 आप जानती है, आवेलिका है, महा से सब कुछ पता चल जाएगा! मुझे नहीं मालूम, पारू का बाप वह माली का काम करता था, बस इतना ही जानती हूँ मैं! पारू का क्या हुआ? ये भी नहीं मालूम, मादू के मौत के बाद, मैं शिम्ना छोड़के चली गई थी! कैसे पता चलेगा? ब्रीको महराज के पास, मैं वहाँ गई थी! वह कौन है? मैं जानता हूँ! क्या बताया आपको? जब मादू दूसरा जरम लेगा, तुम्हें मिलेगा! मिला? हाँ, तुम्हें ले! मुझे पुरा विश्वास है! आप डॉक्टर साहब हैं, आप विश्वास ने करें! आप वकील साहब हैं, शायद आप भी विश्वास ने करें! आप लोग बहुत पड़े लिखे हैं ना? लेकिन मैं तो अन पर गवार हूँ, मुझे पुरा विश्वास है! देखिये, अगर आपको विश्वास ना भी हो, तब भी एक बार मेरे साथ चलिये! अभी एक सवाल और, छोटे सरकार कौन है? चोद्री चनक से! और ये कन्या जिसके बारे में प्रश्ण पूछा गया है, उसका नाम जर से शुरू होता है? चंद्रमुखी! पूछने वालों के नाम मा से और सा से होंगे! मौन! इन में मा नाम वाला पिछले जनम में सा का भाई था! प्रश्ण पूछते समय, चैनाम की कन्या महाकस्ट में होगी, क्योंकि ये वही आत्मा फिर जनम लेकर आई है, जिसका पिछले जनम में पा से नाम था! हा, पारू! पिछले जनम में इसकी हत्या की गई थी! इसलिए इस जनम में ये तब तक तड़ती रहेगी, जब तक इसकी हत्या करने वाले को डंड नहीं दिलाया जाता! सजा! पुजारी! इसकी हत्या का दंड वही दिलवाएगा जो पिछले जनम में इससे प्रेम करता था! और जिसका इस जनम में नाम मह से शुरू होता है! और जो नाय से संबंद रखता है! वकील है! मैं सजा किसे दिलाऊंगा? कुद्रत आप के जरीए सदा देगी! लेकिन ये सदा दीनी किसको है? बारों की जान किसने ली? आगे पढ़ता हूँ! अब इस बात का वरनंग किया जाता है कि उसकी हत्या किसने की? पन्ना फटा हुआ है! तो कैसे पता चलेगा? मैं सिर्फ भ्रगु महराज के कही बातें पढ़कर सुना सकता हूँ! इसके आगे कुछ नहीं बता सकता! मैं तुम्हें मादव कह सकती हूँ! एक बार... मादव... मेरे बया आँखे जनाजे दिल में आँखों में चिताएं गम की उड़ गई आस दिल से चली वो हवाएं गम की तुपान के सीने में ये जैन से सोती है दुख सुख की हर एक माला उदरत ही फिरोती है हाथों की लगिरों में आप नमस्कार खरना भी भूल गएं ये मुगालिता ना हो कि चाहदरी जनक सिंग अपनी बेटी का टूटा हुआ दिल लेकर हुजूर के सामने फर्याद लेकर आजिर हुआ है हम महज ये पूछने आए हैं कि उस रात मैफिल में जो तवाशा हुआ उसके बारे में तुम्हें क्या कहना है बोलते क्यों नहीं मजबूर हुँ मजबूरी के एक नाम बुजदिली भी है एक नाम खामोशी भी है सो खामोश हुँ एक पागल लड़की ने तुम्हारी अकट पर परदा डाल दिया है जिस चीज पर परदा पढ़ा है पढ़ा ही रहने थे हैं ये परदा कफन नहीं जोट नहीं सकता लेकिन देख रहा हूं कि तुम इस दीवानगी में दफन होते जा रहे हो बहुत बड़ी गलती की है तुमने मोहन जब सीधे रास्ते पर आ जाओगे तो वो रास्ता सीधा तुम्हें हमारे दर पर लाकर खड़ा कर देगा मगर इस वक्त मेरा रास्ता सीधा इस खर से बाहर जाता है किसी चीज की जरूरत हो तो लेते जाना यहां कभी इंकार नहीं होता नरेश कह रहा था हवेली का पता लगाना बहुत जरूरी है आप तुम मिल गए हो हवेली से क्या मतलब याद करो कुछ याद नहीं जलो करेके जाना करेके जलो यहाद प्रव इंवा ? वो जो क्या आवे लिए यही है हाँ वहाँ उपर सोने वाला कमरा था और उसके उपर सामान रखने का कमरा था लेकिन यह हवेली नहीं थी बाबा उदे बैठा करते थे बाबा बाबा कौन? पारो हाँ पारो बाबा बाबा बिठिया आरो हमको मालमस तू आएगी तू जिरूर आएगी तू आएगी तू आएगी बिठिया लोग छूट बोलते थे कि हमार बेटी मरी गई मैं विटिया, हमको मिस्वास था, तो आई जी, तु चिरूर रहे जी बबाबा, तु मिल पर आगे आई जी नरेश आप तो मरी देख रहे हैं, अंदर क्या बात है, कुछ समझ में नहीं आती मैं जाने किया चली गई, पारो सुनिये, आप यहां क्या करते हैं, मैं तो मली हूँ बाबुजी, लेकिन आप कौन हूँ, मुझे लड़की अभी आई थी, कहा गई मुझे तो पता नि, मैं तो अंदा हूँ, वोई मैं आप से पुछूँ, तु मैं नसे पुछताच करो, मैं अंदर देखता हूँ पारो, तुम्हारी क्या लड़की, मेरी बीटिया है, बाबुजी चंदर मुखी चंदर मुखी क्या हुआ चंदर मुखी चंदर मुखी मुझे घर ले चलो अचा तुमने रिपोर्ट लिखाई जे तारिख तारिख ओजी बरसत्तों के बाद का मिनना था अंग्री जी की बीज तारिख सन क्या था सन उनने सबंतालिस उनने सब पैता नरेश तुम चंदर मुखी को घर लेके चलो, मैं भी आता हूँ बाओ जी साहब आप मुखी चलो निलाज साहब जयन जनाब मुझे उननी सबंतालिस का रेजिस्टर चाहिए फारण, मैं बहुत जल्दी में हूँ जी जनाब अवालदर जनाब अंदर से जल्दी रेजिस्टर निकालो फारण जयाज़ दालेश जनाब जन्तालेश जुलाय August 10 tou 12 20 20 august कि तलाच जारी है तैकिकाद जारी हैं मैं तेलाच बन कर दी गई देखीकाद भी बन कर दी गई कोई वजह नहीं तब आद थी ऑकद्सकें खचाइब कि अंग्रेज हम न गान जानाब इसे मालूम है शाहे थी अंग्रेज है रहा चाहिए तुम्हें याद है संज 45 में जगतराम यहां तान करता था जी हाँ मुझे याद आया वो बहुत शराप मिले लग गया था जी डूटी पर भी नशा करके आता था सरकार ने उससे निकाल दिया कहां मिलेगा वो ब्रेगो का रहने वाला था शाय वही मैं मैं आपकी कुछ मज़ तुम्हें जगतरामो जगतराम यह है अहां मोज़ वाकी शुक्ल सब्सक्राइब टिस्या नहीं कि जया क्टरी आट करूंगा अपश्य पैसे नहीं मुझे पिलाएगा एक ही बात है, दुकान बाहरा है, सामनी है, जली आएगा वकिर आप बहुत अश्याद में है, जो तीन बोतल लाएंगे, दो बोतल पिहूँगा, बहुत ही जरूगा दो बोतल देना, कोई भी जो जो चोटा लाजाओ आप करो बैस दे जक्तिया, जक्तू, जक्तू, पहले बती जला लो, बात बात दूर की है, कितने मिल की, मेरा मतलब है, बात बहुत पुरानी है, पुरानी है, हाँ, ठैरो, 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 अभी सुनता हूँ, क्योँ, जब मैं पीता हूँ, तो मेरे सामने पिछला जनम हादिर हो जाए, और तूदो मेरा में गुरू रिखला है प्योग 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 पिशला जराम सामने अजर हुआ चक्तिया? मैं मादो हूँ मादो मादो? मादो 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 कमारा रार अब इठाए अब इठाए मादो ज़क्तिया पहिचाना मादो पैसानी नहीं अब पार्णको अंदर कर नहीं मादो तुझा आप ज़का अब आप झाप झाए एंब वह तो चोडिए सारा कापु में आ गई है नाई तूमर यह जूत है जूत नहीं है किदर औरे अरे अरे तो जूत आम प blindness मरी गई मर गई कैसे र गई अरे अरुष से तू मार दिल गया ब मान थिख engineering किसने मार दिखänge किसने मारा उसने तुझे कैसे मालूम? अमी को मालूम है सबोत सबोत है और भूटने भूलते सबोत है तुझको बॉलना भाइख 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 लाइख पुलिस की तैकिकात क्यू करती पिश्वत ली थी कि तरज रहे रहे ली थी वह जब दो जब दो मादू, बारो, मादू, मादू अगर सबूत मिल चुका है और पारो का खून चौदी जनक सिह ने किया है तो तुम्हे उस पर कदल का मुकदमा दार करना पड़ेगा मुझसे नहीं होगा ये तुम्हारा फर्स बनता है मैं जानता हूँ मेरा क्या फर्स बनता और मैं ये भी जानता हूँ कि मुकदमा दार करना चाहिए लेकिन मुझसे नहीं होगा कटल की सजा नहीं मिलनी चाहिए मेरी जिन्दगी उनके एसानों से लदी पड़ी है, उन्होंने मुझे पाला, पढ़ाया, वकील बनाया, सरकारी वकील बनवाया, वो अपनी बीटी दे रहे थे मुझे, मैं उसे अपना न सका, ऐसे इंसान पर मुकद्मा कर दू, तुम सरकारी वकील हो, लेकिन इंसान भी हू एक दिल है सीने में, ववादारी भी कोई चीज होती, शरम, शराफवत, मान, इमान, सब कुछ बुला दू, नमक हरामी करू गद्दारी पिर कहा मूँ चिपाता पिरू माया, क्या रह जाएगी इस्सत मेरी मोहन, मैं चंदरमुखी से इतना प्यार करता हूँ, कि उसकी एक खुशी के लिए, अगर मुझे अपनी चांद भी देनी पड़े, तो मैं यू कुर्बान करता हूँ, ये मेरी बदकिस्मती है, कि वो तुम से प्यार करती है, और ये उसकी बदकिस्मती है, कि तुम महज इस्दाद से प्यार करते हूँ! अच्छा किया तुम लॉट आए, अरे जवानी में किस से घलती नहीं होती मिया, तुम से हो गई तो कौन से क्यामत आ गई? हमें यकीन है कि करना तुम्हें माफ कर देगी, और फिर से तुम्हें खबूल कर लेगी, और हमें ये भी अहिसास है कि तुम दिल में बहुत श्रमिंदा हो और जबान से कुछ कह नहीं पा रहे हो, बैठोगे नहीं, जीते रहो, मैं आज जो कुछ भी हूँ आपकी बदौलत हूँ, अहसान मन दूँ, इसलिए आपके चरंचु है, हम जानते हैं कि तुम अहसान फरामोश नहीं हो, तुमने जो कुछ भी किया ये समझवा, मुसे भूल चुके, जो तीस बरस हुआ वोभी भूल चुके हैं। उसकी इजद लूटी भूल चुके हैं। किस ने तुम्हें बहकाया है? फिर उसका खून किया, भूल चुके हैं। हम तुम्हारा लिहास किये जा रहे हैं और तुम बगे जा रहे हो खून के इल्जाम में आपर मुकदमा दायर किया जा रहा है खून का मुकदमा चाधरी जलक सिंग पर कौन दायर करेगा सरकारी वकील कि ऐसान नहीं भूल सकता है अब मान भी नहीं भूलूंगा तु अधान फरामार सरकारी वकील पर हात उठाना मुनासिब नहीं चौदरी सभब जलील कुटे हमारी दहलीज के टुकडों पर पला और आज हम पर इगुराता है हुआ क्या पापा चूटी इल्जाम लगाने आया था हम पर और फिर जिस तरह एक बासकिती की नजर आसमान में उर्टुई फाक्ता को बेहाल कर देती है उसी तरह मुझरिम ने अपने घर के माली की बेटी को कावू करके उसके जिसम पर अपनी वहशियाना प्यास बुजाई और उसकी मासूमियत को घलीज कर दिया और फिर जब गरीब पारों को हमल हो गया तो मुझरिम ने जो उस वक्त जवानी के जोशे जुनून में डूबा हुआ था एक अमीर बाप के बिगड़े हुए बेटे ने एक जुर्म छुपाने के लिए दूसरा जुर्म कर डाला और अपने घर के माली की बेटी का खुन कर डाला और उसकी लाज को ऐसी सवाई के साथ चुपा दिया गया कि बरसों तक उस जुर्म की बूर तक ना ने दी आज मैं इस राज को बेपरदा करके उस जुर्म को अदालत के सामने रिष्टे जखमों की तरह ताजा करके पेश करूँगा मैं खूब जानता हूँ यह शक्स जो मुझरिम के कटैरे में मवजूद है इस शेहर की एक बहुत बड़ी हस्ती है लेकिन कानून जुर्म को देखता इनसान को नहीं देखता उसके सामने राजा और रंक अमीर और गरीब मालिक और गुलान सब बराबर है चुर्म संगीन है सजा भी संगीन है चुर्म कतल का है सजा मौत है कानून बेरहम होता है लेहाजा रहम की कोई गुंजाइश नहीं थैंक यू यॉर हानर मुल्जिम को कुछ कहना हो तो मौखा दिया जाता है यॉर हानर जिस अजीज को हम अपने बेटे के समान समझते आये हैं जब हो ही हमें भांसी के फंदे पर लटकाने की फिक्र में है तो सिवाए इसके हमारे पास और क्या चारा है कि हम यहां खामोश खड़े रहे मौल्जिम की पैरवी के लिए को वकील हाजिर है माँ पापा को बाइजद घर बाप बसलाओंगी कसम खाती हूं होली वाइवल पर हाथ रखे कहिए जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे मैं जिर कुछ कहूंगा सच कहूंगा आपका नाम तॉमस वोल्टर्स पेशा रटार मेजर इंडियन आमे मेजर टॉम वोल्टर्स आप इस तस्वीर को पहिशानते हैं जी यह तस्वीर मैंने बनाए थी अब तीस-पैंटीस बारस हो गए किसकी है मेरे एक रिक्षा कूली था उसका नाम मादो मेरे सवाल का जवाब दीजिए किसकी है उसकी एक मंगेतर थी यह उसकी तस्वीर है नाम याद है आपको जी उसका नाम पारो था मुझे कोई और सवाल नहीं पूछना आप पूछना चाहें तो पूछ सकती मुझे इनसे कुछ नहीं पूछना यूर अनर कुछ पूछा ही नहीं हैरत की बात है मैं भी हैरान हूं क्रॉस एक्जैमिनेशन तो होना चाहिए इस तस्वीर में जो हार है इससे पहिचानती यह हार मेरे भाए माधो ने पारो को दिया था क्या यह वही हार है हां वही हार है पारो माधो लिखा है मुलाइजा फर्माइए यह यह तस्वीर वाला हार और यह असली हार एक ही है कुछ नहीं पूछना कवाब के हावाले और व्यूसरा गवावी खाली गया तो समझेव चौधरी जैनक सिंग भी गया बेडाकर्क जब आखरी बार तुमने अपनी बेटी को देखा तो उस वक्त वो क्या कर रही थी वो कोठी के अंदर गय थी जी कोठी के अंदर और कॉन पुलिस में रिपोर्ट लिखाई होगी जी हाँ कि यह पुली स्टेशन की कंप्लेंड बुक सन 1945 जब सब कुछ उर्दु में लिखा जाता था बीस आउगस्ट को कंप्लेंड लिखाई गई काफी दिनों तक तो यह दर्ज किया जाता रहा कि तहकीकात जारी है यका यक तहकीकात बंद कर दी गई इसका भी एक राज है जो अदालत के सामने जाहिर किया जाएगा नहीं जग्तू आज मैं तुमसे कुछ मांगने आई हूँ अरे सत्तो मेरे बाद रखा ही क्या है सिवाए कबल खाने के तुम तो कसम तोड़के आई हो ना और मैं कसम खाता हूँ मेरे बाद जो कुछ भी है सब तुम्हारा ही है एक तो शराब छोड़ दो अच्छा दूसरे पुलिस की रीपोर्ट का वो कागस अभी है वो भी है उससे कचेरी में पेश कर दो किस कचेरी में जाशे तुम कहो सब पताती हूँ पहले बादा करो चक तू अरे भी सारी जिंदगी तेरी आद में निकल करते हैं तो इसे में पुलूंगी जाग तू अब और यह बोर्ट है जो हावैले की तलाशी के वाए मैं लिखी थी इसमें चूटे सहरगार के दत्सकत है इसे मैंने रिपोर्ट बुक से फटके अपने पास रख लिया था हां जो कुछ धाईarte कहीं जो कुछ कहेंगे शच कहेंगे जी सब्सक्राइब की गोषम बेल्ध है न önने जडतवरा पेशा में बहींहेंद किसके बागीशे का इस साप के पास अब पूलिस में कम करता था पूलिस में थे तुमने कभी पारो नाम की लड़की के लापता होने की रिपोर्ट लिखी थी पूर्ट हाह लिखी थी इन्वेस्टिगेशन के दोरान में तुमने चौदरी साप के गर की तलाशी ली थी कि अभी थी क्या मिला कि एक हार इसक्राइब क्या ये वही हार है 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 अब पुलिस की डेली रिपोर्ट से मालूम होता कि पारों के लापता होने की इन्वेस्टिकेशन तुमने अचानक बंद करती ऐसा क्यों किया तुने जगत्रम तैकिकाद क्यों बंद कर दी अब यॉर अनर गवाज शराब के नशे में है मैं माफी चाहता हूं मेरे अदाले से दर्खवास्त है कि इसे कल फिर बुला जाए क्योंकि यह हमारा सबसे एहम और ज़रूरी गवाह और इसके होशो हवास की मैं पूरी जमेदरे लेता हूं यह और मुझे गवा से कुछ पूछने का मौका दिया जाए लेकिन गवाज नशे में है मुझे शक है यह शक्स बहाने कर रहा है कवा से शराब की पू तक नहीं आ रही और यह सब ढूंग रचाया गया है क्यूंकि गवा सरकारी वकील साहब के सवालों का जवाब उनकी मर्जी के मुत्ताविक लेकिन मुझे यह बिलकुल नशे में लग रहा है अगर गवा नशे में नहीं है तो आप सवाल पूछ सकती ह जगत्राम सुन रहे हो जगत्राम तुम पुलीस से निकाले गए थे किस लिए निकाले गए थे क्या हो लूँ शराब के नशे में रहते थे इसलिए ठीक से बात करो तुम शराब के नशे में नहीं हो जगत्राम आज मैं शराब निपी धर्भी आया हूँ कि अध्याइ चैनाब नगज बंध हो चुकिया जनाब कि इस अफसोसनाक हास्से की वज़े से आज की करवाई कल तक के लिए मुल्ट भी की जाती है कम वक्त को आज ही मन ला था उन कदमे को सारा नक्षा ही बदल गया है उस चिठी में क्या लिखा जो आपके हाथ में दे गया कोट में आने का वादा किया था आ गया हूं लेकिन जिसका नमक खाया है उसे नमक खरामी कैसे करूं वादा किया था नहीं प्योंगा आज नहीं पी तुम्हें आखरी बार देखने आया हूं सबूत भाड़ दिया है माफ करना सकतो यॉर अनर कल सरकारी गवा जगत राम की मौ कमल ना हो सकी यहादा मेरी अदालत से दर्खवास्त है कि कुछ और सबूत और गवा एकठा करने के लिए मौलत दी जाए यॉर अनर पेशतर इसके कि सरकारी वकील साहब को और वक्त मिले मुझे अपने गवा पेश करने का मौका दिया जाए आपके गवा हाजिरें बिलकु क्याए जी वो गरीब दर्खास थे लेकिन कानून के खिलाफ नहीं मुझे इनकी इस हरकत पर सकत इतराज है कि अधालत जानना चाहेगी मुखदमी की पैरवी के लिए क्या यह लाजमी है नहायत लाजमी है यॉर अनर यकीन दिलाएटी हूँ कि अधालत की सरकारी वकील को हिदायत है कि वह गवा के कटारे में पेश हो जाएं कि अधा पर हात रख के किसम खाईए जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे ना जो कुछ काऊंगा सच काऊंगा आप हनुमान मंदिर के पुजारीजी से मिलने गए थे काया था प्रिकु शास्त्र से चंद्रमुखी के पिछले जनम के बारे में पूछने गए थे जियां क्या पता चला यह बिल्कुल प्राइवेट बातियां यॉर अनर है किया आपके सवाल का मुकदमें से तालुख है अजीब औंगरीब तालुख है यॉर उनर गहरा तालुख है खतर नाथ तालुख है बल्कि तू शास्त्र से क्या पता चला सवाल बदलती हूं पिछले जनम के बारे में क्या पता चला मुझे इजाज़त मिले कि मैं कटेरे से बाहर आकर कुछ आशा कुछ नहीं खड़े रहेंगे जब तक आपको हिलने की मैं इजाज़त ना दू आपको हिदायत है कि बास सिर्फ वही मुखी के रूप में पैदा हुई है और सरस्वती बाई का भाई माधो मरने के बाद इस जनम में मोहन कपूर बनकर आया है यह सच है हाँ यह ना हाँ क्या ब्रिगु नहीं यह बताया कि माधो को पारों से प्यार था और माधो को दूसरा जनम लेकर यानि मोहन कपूर बनकर पारों की मौत का बदला लेना होगा नहीं तो चंद्रमुखी की आत्मा को इस जनम में शांती नहीं मिलेगी क्या भ्रिगु शास्त्र में यह भी लिखा था कि पारों का खून चौदरी जनक सिंग ने किया है मालूम नहीं लिखा था के नहीं हाँ या ना सफा फटा हुआ था अब आप जा सकते हैं ंब डूल अलड़ा हुआ है तो ये नक्षा है योर अनर ये मकदमा पिछ़े जर्म्की बिना पर दायर किया गया है और इसे यहीं पर खारिज कर दिया जाए क्यूंके कानून में कहीं नहीं लिखा कि दूसरा जनम होता है कानून में ये भी नहीं लिखा कि दूसरा जनम नहीं होता है कानून इस मसले पर खामोश है खामोशी को इंकार नहीं माना जा सकता मसले बहुत पेचिदा है यादेलातों Your Honor इस अदालत में मुझे गीता की कस्म दिलवाई गी So इन्सान की कस्म खाता वो दूसरे जनम की कस्म काता क्यूंके गीता में भगवान ने कहाई कि जिस तरह इनसान पुराने कपड़े पहन कर ने कपड़े पहन लेता है, उसी तरह आत्मा भी पुराने जिसम को छोड़कर नया जिसम धारन कर लेती है. अगर अगर आदालत गीता की कसम कबूल करती है, तो आदालत दूसरा जनम भी कबूल करती है. लेकिन यूरानर बहस दूसरे जनम पर तो हो नी रही बहस तो इस बात पर है कि क्या ये मुकदमा पिछले जनम की बिना पर चलेगा कि आज के कानून के मताबिक क्या तीस बरस की मरी हुई बारो का मुर्दा इस अदालत में आकर गवाही देगा कि उसको किसे मारा बदा कि आएगा जब कि उसके आत्मा कसंदेशाम तक पहुंच चुका है चंद्रमुखी के रूप में तो य меньше चंद्रमुखी को गवाही के लिए पेश किया जाए मैं यारॉनर चंद्रमुखी सालत में लिए कि आधालत में पेश किहा सके क्या उसे बिखर है नहीं! क्या वो अपाहज है? नहीं! यह वो इतनी नाजुक है कि अदालत की हवा उसे मॉआफिक नहीं आएगी? नहीं! तो वो क्यों नहीं आ सकते? नहीं, नहीं, नहीं! डॉक्टर के मुताबिक उसकी दिमार जालत नाजुक है! यही तो थाबित करने के लिए मैं उसे यहां बुलाना चाहती हूँ, Your Honor. मैं चंद्रमुखी के गवाही नहायत लाजमी समझती हूँ. अगर चंद्रमुखी के जरीय कोई राज जाहिर होता है, तो उसके नाम समन जारी किये जाएं. मैंने कहा था, कहा था, कहा था चंद्रमुखी को कोट में बेशमत करना. बात मेरे बस में नहीं थी. तुम खूब जानते हो चंद्रमुखी की हालत ठीक नहीं. चंद्रमुखी, घबराव नहीं. सुना है तुम्हे पिछले जनम की बातें याद आती हैं. क्या ये सच है चंद्रमुखी कभी याद आती है कभी नहीं आती इस वजह से कभी ऐसा भी हुआ है कि यूही कोई समझ बैठा हो कि तुम पागल हो रही हो मम्मी डड़ी ऐसे समझते हैं चंद्रमुखी तुमें मालूम है कि शिमले के पास वाली जंगल में एक बहुत बड़ा पेड़ है जिस पे पारो माधो के नाम खुदे हुए हैं और वो प्रेमी थे और आजकल के भी प्रेमी वहीं जाकर ये प्रार्थना करते हैं कि उनका प्यार पारो माधो जैसा हो और कई हाई तो यह भी सोचने हैं कि वह तुम वहन सब ऋस जंगल में गाई थी और क्युंकि तुम मोहन से प्यार करती हो तुम प्रेम के जोश में यह समझ बैठी कि तुम पारो हो और वह माधो है मुझी विश्वा से कि मैं पारो थी डॉक्टर नरेश, तुम्हारा इलाज कर रह किस बीमारी का इलाज कर रहे हैं, वो समझते हैं, मेरे दिमाग में कुछ खलल है, तुम्हे किस ठंग से मारा गया, मुझे, यानि पारो को, खुलारी से सर फुडा गया, सीने में गोली मारी गई, पेट में छुडा फूंका गया, अब्जेक्शन यॉर अरॉनर, मुझे नहीं मुझे मूगी, तुम्हे मौलू मैं मौलू है, तुम्हे मौलू है कि एक इनसान को, इनको भासी के तख्टे पे लट्कानी की कोशिष की जा रही है, वो मै Richards तुम्हारी वज़ा से, मेरे वज़े से, मोहन साब ने इन पे कतल का लजाम लगाया है, तुम्हे मौलू है मुझ चंद्रमुखी, तुम्हारे माबाप तुम्हें पागल समझते हैं, डॉक्टर नरेश तुम्हें पागल समझते हैं, क्या तुम भी कभी अपने आपको पागल समझती हो? अब्जेक्शन! मैं पागल नहीं हूँ! मैं कहती हूँ, तुम पागल हो! नहीं मैं पागल नहीं हूँ तुम सरा सर पागल हो चदने बुखे इनने रोक दिया जाए यार अरानू कि इनको ऐसी बाते करने की जादत कैसे दी जारी है यह हच्छ से आगे बढ़े यह अगर यही रवहिया रहा तो आपका cross examination रोक दिया जाएगा मैं पागल नहीं हूँ मुझे इनसे कोई और सवाल नहीं करना था कवाब के हवाले है ऐसी हालत मैं इनसे कोई सवाल नहीं पूछना चाहता हूँ डॉक्टर नरेश ने अगाह किया था कि अगर हम इने अदालत में पेश करेंगे तो इनके दिमाग को धक्का पहुंचने का खत्रा यह रॉनर डॉक्टर नरेश को पेश किया जाए गीता पर हाथ रखे कसम खाईए जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा नाम नरेश कुपता पेशा साइकाइट्रिस्ट यानि आप दिमागी बीमारियों का इलाज करते हैं जी इलाज के दौरान आप मरीज को सुला कर उसकी यादाश्त को बच्पन की तरफ वापस ले जाते हैं ताकि बीमारी की वजह पता चल जाए क्या ये ठीक है ठीक है किस उम्र तक वापस ले जाते हैं पंद्रह दस पाँच आपने जो तालीम पाई उसमें ये भी सिखाया गया कि मरीज को पिछले जनम तक वापस ले जा जा सकता है नहीं यानि आपकी साइंस ये कुबूल नहीं करती कि पिछला जनम होता है नहीं तो इलाइच के दौरान में आपने चंद्रमुखी को पिछले जनम में कैसे पहुंचा दिया वो खुद बखुद पहुद पहुंच गई थी क्या इसमें आपको खत्रा नहीं महसूस हुआ हुआ किस किसम का खत्रा डॉक्टर नरेश कि शायद मैं उसे वापस न ला सकूँ और वापस न ला सकते तो क्या होता वो पागल हो सकती थी उसके बाद आप फिर कभी उसे पिछले जनम में ले गए हां यह जानते हुए कि आपको इस बात का ना थजुर्बा है ना हक है ना आपकी साइंस आपको इजाज़त देती है ना कानून हां और यह जानते हुए कि शायद चंद्रमुखी पागल हो जाए हां यानि आप पड़ी ना समझी से पेशा है अपने जान बूच कर मरीज को खत्रे में डाला आप जैसे डॉक्टर को डॉक्टर का पेशा करनी की इजाज़त नहीं होनी चाहिए और आप अपने सवाल मुखद्वे की हद तक रखिए यह आपको आखरी चितावनी है बहुत अदब से मौफी मांगती हूँ यॉर अपनर ऐसी उस्ताखी फिर नहोगी आखरी सवाल क्या यह मुम्किन नहीं कि चंद्रमुखी पिछले जनम की हालत में जो कुछ भी कहती रही वो महस एक तमागी खलल का नदीजा हो मुमकिन है लेकिन मुमकिन तो है हाँ मुमकिन है मुझे आपसे और कुछ नहीं पूछना आप चाह सकते हैं Your Honor मैं पूछती हूँ इस अदालत से मैं पूछती हूँ कानून से मैं पूछती हूँ दुनिया के कानून बनाने वालों से क्या ऐसी लड़की की बड़ बड़ा हट पे इत्मार किया जा सकता है जिसकी दमागी हालत नाजुक हो क्या ऐसे डॉक्टर पे इत्मार किया जा सकता है जो जान पूछ कर मरीज को खत्रे में डाल रहा हो क्या ऐसे शराबी पुलीस इंस्पेक्टर पे बार किया जा सकता है जो पुलीस से निकाला जा चुका हो और जिसकी समझ में ये बात नहीं आई कि पार उलतु घर की नौकरानी थी वो एक हार क्या किसी भी कमरे में कुछ भी भूल सकती थी Your Honor ये मुकदमा इन्सानियत, सभ्यता और नेकनामी के कतल का मुकदमा है ये मुकदमा क् geared की तोहीन हे ऐसा बहंगव मुक रा किसी अदालत में कभी भी पेश नहीं हुआ होगा ये हाज़ा मेरी अदालत से दर्खास्त है कि इस मुकदमे को यहीं खरिच करके मुझरिम को बाइजदत रहा कर दिया जाए थेंक्यू यूर उनर आज शनिवार है कानून के मताविक जाइज सबूत पेश करने के लिए आपको सुमबार तक के मौलत दी जाती है वरना मुखदमा खारज कर दिया जाएगा पापा सुमबार को आपको पाइजद खर ले जाओंगी बहुत अकेनी हो पापा करूने अजी से मिलना है जी इस वाकत हाँ हाँ जरूरी काम है उसे को डॉक्टर नरेश आया है जाओ जल्दी बीवी जी डॉक्टर नरेश जी आपसे मिलना चाहते है के दो नहीं मिल सकते कि इस घर में एक खामोशी रह गई थी वो भी आप बरबाद करने चले आगे कि माफी मागनूंगा लेकिन इस वक्त एक जरूरी दर्फास लेकर आया हूं फर्माइए मोहन और मुझे यकीन है कि जो सबूत अदालत को चाहिए वो आपकी हवेले में मिल सकता है हमारा सर काटने के लिए हमारी ही तलवार मागने आये है एक बेकसूर लड़की की जान खत्रे में है एक बेकसूर बाप की जान खत्रे में है लेकिन आप चौधरी जनक सिंग के घर पर फर्याद लेकर आए हैं और जो इस दर्ब पे आता है उसको हम खाली हाद महीं जाने देते लेहादा आप मोहन साब तक हमारा पैगाम पहुँचा दीजे कि हम न सिरफ इजाज़त ही देंगे बलके खुद आकर अपनी हवेली के दर्वाजे उनके लिए खोल देंगे तो श्रीफ लाइए शुक्रिया अहां अंदर चलो शुक्रिया आप जिस कमरे में भी जाना चाहें शौक से जा सकते हैं पीदर ये ट्रॉइंग रूम हुआ करता था मुझे यहां क्यों ले आए यादों की शमा ये बने बूले नजारों में कभी आने वाले कल पे हसे खिलती बहारों में कभी एक हाथ में अंधियारा एक हाथ में जोती है तुक सुक की हर एक माला आनारारारारार। आनारारारारा उर एक में कार्णदा प्रॉणध तूमार उयारारार jsा तूमार्णदा एक हाथ कहा गया पारो मैं अपने हार लेने आई थी उस रात आस्मान से गर कोई देवता भी देख रहा होता जो कुछ मैंने देखा तो वो भी इस कमरे में उतार आता और वोही होता जो कुछ हुआ हम उम्र भर तुम्हारी देख्भाल करेंगे और तुम जो चाहोगी वो देंगे आप मुझे माधा वापस दे सकते है हमें तुम्हाई दुख का पूरा हिसास है लेकिन पारो अब मुझे कभी छुना नहीं छोटे सरकार और अगर भगवान है और अगर कहीं नहीं है तो जैसे मुझे से माधा चीन लिया गया छोटे सरकार वैसे एक दिन आपकी सबसे प्यारी चीज़ आपसे कुद्र चीन लेगी चलो बेटे हम दर्दी से पेश आ रहे हैं और तुम बोले चाहरे हैं अब आओ भी चुप करो बड़े सरकार सुन लेगा तेर हो रही है बेटे मैं सारे दुनिया को चीज़ चीज़ तर तुनाओगी अच्छा तो हम नीचे रिक्षा में इंतजार करते हैं आज चंद्रमुखी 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 फिर क्या हुआ चंद्रमुखी फिर क्या हुआ चंद्रमुखी मोहन इस वक्त और कुछ मत पूछो हालत ठीक नहीं है चलो यह तो पता चल गया कि चौद्री जनक सिंग ने पारो का खून कैसे किया लेकिन कल मैं अदालत में सबूत कहां से पेश करूँगा अदालत को सबूत चाहिए तेखो तुम इसे घर ले जाओ और एक पुलिस इंस्पेक्टर बिजवा दो मैं मैं कुछ और तलाश करता हूँ खून हुआ जो बात हुई नहीं उसका सबूत किस कबर से खोट कर लाइएगा बड़े सरकार जब दिली गए थे याद करो उनके जाने के बाद कोई आया था कोई नहीं बाओ जी अरे सोचो याद करो शाहिद कोई आया हो अब अइक मिस्तरी आया था उपर वाली दिवार टूट की थी ना उसकी मरंभत करने क्या नाम था प्ली राम प्लीया का रयता यहीं जी निचे वाले गाम में जी मिली राम का गर कहा है वह है माराज सबसके बेटा मरा कुछ फागल होगे है पेली राम, तो मिस जए काम commence सूनो तो मेरी बात Th realities अर राम करील एध मिशे तुमसे कुछ पूछना लेगेते Ai laga younger अब तम बागों में अज्जा नहीं मिलता, पानी बिलो, तीस साल हुए, सोचो, तीस साल पहले, बहुत काम गहता हुए, चोटे सल्गाति में माले गए थे, हवेली, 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 आच्छा, मेरे साथ चलो, हवेली, हवेली, बहुत पुरानी होई गई, अवे यहां कोई नहीं रहता, चलो, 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 यह तो नहीं, को नहीं है? चोटे सरकार, सरकार बोलते थे, बहुत जरूरी काम है, किसी को बोलना नहीं, जरूर खजाना चुपाया होगा, यहां, आचा, चलो, चलो, अधर दर्वाजा होना चाहिए, खोलो, आहे, सीडिया होनी चाहिए, चलो, उपर एक और कमरा है, चोटा, हाँ, वो भी है, आए, यह, बनल गया है, आए, वो है, क्या, क्या, मैंने लगाई थी, वो ही जे, वो खजाना, जो तुम, तुम जो कह रहे थे, न, वो जो कुछ भी कह रहे थे, वो कहा है, वो पीजे, पीजे, इटांगे, इटांगे, तिवार तोड़नी पड़ेगी, आप जो चाहें कर सकते हैं, इंस्पेक्टर, कॉंस्टेबल, जनाब, तोड़ो इसको, वहां से शुरू करो, जी हजूर, उपर, उदर, कॉंस्टर, कॉंस्टर, पर्थे, गब कहाए, तोड़ो भॉग अजाई, यहुँए पिले से, कॉंस्टरips, शॉठके, असमी ह्म 네 तुटर, असम, थैक्टर, आसम, जोॉग और। कुछले कासर जे एस कर दो कर दो हुँ हुँ हो एाही हुँ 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 मैं हार गई मोहन संदगी हार पहलू से उचड़ गई मोहन तुमने एक बार मुझसे कहा था कि अगर मुझे तभी तुम्हारी जरूरत पढ़े तुम मेरी मदद करोगे कहा था ना मोहन मेरे पापा की संदगी तुम्हारे हाथ में है मैं तुमसे उनकी जान की भीक मांगती हूँ मोहन अब यह मामला इनके हाथ में नहीं कानून के हाथ में है कॉंस्टेबल कर यह पिंजर अदालत में बेशिया जाएगा अधियात के साथ यस सर अब तो समझो चौदरी साथ गय है आज चैन की नीच सो रही है सबूत मिल गया है कॉट तो पर परिशान की नहीं सरा रही हो बीपी जी मेरी बच्ची बहुत बीमार है मैं तरह टेलीफोन का रहा हूं अब अब रहा है मैं अब अब लिए कर दोhosे में पोसी कार्ण वंज सर दो जाने यह परतो दें compost जार बहाई कर द्वेल कर जार ढाताべ पर मैं पाम प्रश्चार वकील साहब है जी नहीं वकील साहब नहीं है मैं डॉक्टर नरेश बोल रहा हूं बोलिये क्या बात है हवेले को आग लग गई हवेले को हवेले को हवेले को गेगे मेको आग एका है नहीं हैünst कल दात का बाजाजी का बाजाजी का बाजाजी करो चूर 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 मुला जी, ऑगाट! जल दे अबूनस फुलों! जी साव करूना, करूनाजी मुए, मुएने बबाइकी जन बजानी करें, अधारत की कारवाई करनी पड़ रही है, इसका में बहुत दुख है, सरकारी वकील साब को स्वबूत पेश करना चाहें तो कर सकते हैं, मुझे कुछ नहीं कहना, मेंlic, यह जानते हैं। की में यह कएस़प लेनाना चाहें, मैं दर्ख़ुवाद करता हूं कि मुझे कुछ कहने का मौक है कि नहीं हमleyCs लेकिन आप कहने से क्या फाइद़ हैं जब केसवापस ही लिया मंग रहता है? इजाज़त दी जाती है इस अदालत के उपर एक और अदालत है जिसका फैसला मेरी रूर की गैराहियों तक पहुँच चुका है वहाँ सबूत नहीं मांगे जाते और सजा दी जाती है जो सबूत इस अदालत को चाहिए वो मिला होगा लेकिन अपने बाप को बचाने के लिए बेती ने वो सबूत को जला दिया और क्यूंकि उस अपने बाप को खसूर वार पाया वो खुच जल कर मर गई इस से भेम कर सजा और क्या हो सकती है कि ये ख्याल मेरे दिल की घाओ में मौत की घड़ी तक रिस्ता रहेगा उद्रत ने मेरे दिल को पकड़ कर यू नचोड़ा है कि तबाम उमीदें सब बर्मान सारा गरूर कत्रा कत्रा बंगर खुन की तरह बह चुके हैं और अब और अब कुछ नहीं रहा मेरी सिर्फ एक ही खुआश थी कि दुनिया भर की खुशियों से अपनी बेटी का दामन भर दूँ उसके लिए खुशियां ही खुशियां छोड़ जाओं लेकिन ऐसा नहीं हो सका मेरा एक ही पाप उसकी जान ले बैठा उसकी खुश थी कि मोहन की शादी चंदरमुखी से हो जाए मैं अपना सब कुछ मोहन के नाम करता हूँ और दुनिया भर के सामने अपने जर्म को कबूल करते हुए उस अदालत के बाद इस अदालत से भी सजा की लतजा करता हूँ ये ल्टजा उबूल सर्माई जाए हर पहलू को मद्दे नदर रखते हुए अदालत मुझरम को उम्र कैद की सजा देती है जीते रहो जीते रहो खज़ हो खज़ हो खज़ हो और अगर भगवान है और अगर कही न्याई है तो जैसे मुझसे माधो छीन लिया गया छोटे सरकार वैसे एक दिन आपकी सबसे प्यारी चीज आपसे कुद्र छीन लेगी खुद को सुपाने वालों का पल पल पिछा ये करे सदाती है ऐसी तन मत चलने करे फिर दिन का हर इक गाओ अश्कों से ये धोती है दुख सुख की हर इक माला पुद्रत ही फिरोती है हाटों की लगिरों में ये जागती सौती है सुख सुख की हर इक माला पुद्रत ही फिरोती है झाल प्राइन जाल प्राइन लुद्रत ही ने जाल प्राइन जाल प्राइन झाल